आज हम मतन चाप बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी यह फ्राय करके बनती है इसमें इस तरीके ली जाती है और इसको थोड़ा सा फ्लैट कर लें किसी चीज से तो इसमें एक टीस्पून के गरीब हम नमक मिला देंगे और यह तीन टीस्पून हम इसमें कच्छा पापीता मिलाएंगे जो रॉप अपाया होता है जिससे यह गल जाएं हमारे चाप्स जो है इसको अच्छी तरह से मिला के मिक्स करके और मसाज कर दें थोड़ी सी यह जो मीट वाला हिस्सा है और फिर इसको दो गंटे कर रख देंगे उसके बाद इसमें हम बागी के मसाले इसमें हम एक टीज़ उफून जेंजर गालिक पेस्ट मिला देंगे और गर्मसाला पौडर ही एक टीज़़ून यह भी मिलादेंगे लाल मिर्स का पाउडर एक टेस्पून या अपने टेस्पून से जादा भी डाल सकते हैं दन्या पाउडर भी ए या अधा टीस्पून डाला है थोड़ा सा हल्दी डाल दिया इसमें दो पिंच के बराबर और एक वोकोनट है कैश्व और पॉपी स्वीट से इनका पाउडर और यह चार टेस्पून हमने इसमें बना बेसंड डाल दिया है और यह तली हुई प्यास का पेस्ट है यह रोज वाटर है थोड़ा सा डालेंगे और केवड़ा वाटर भी इसमें डालेंगे हम एक टीस्पून के खरीब और अच्छे से मिक्स कर देंगे सारी चीज़ों को और यह दही दो चमच दही इसमें डाल देंगे हम और जो बचा हुआ बेसने यह भी डाल देंगे तो चार टीस्पून पढ़ जाएगा जाएगा अाँ और मिक्स करने के बाद थोड़ा सब्सक्राइगे डालेंगे हम तो टीस्पूण के भाद है और इसको भी खोड़ा सामने फ्किन वेश्माफ थोड़ासे में जब निकाल देंगे जाप को भुञ्सार होगे यह लगना चाहिए है अच्छे सीस् questioning पके और इसको एक साइट से जब गोल्डन कलर हो जाएगा तब हम इसको पलट देंगे और अगर आप चाहे तो इसको थोड़ी दिर के लिए ढग भी सकते हैं ताकि यह अच्छे से गल जाए यह देखिए एक तलब से बिल्कुल अच्छा सा कलर आ गया है इसमें तो यह पलट अगर कुछ गली कम है लग रही है तो आप इसको ढखके भी थोड़ी देर पका सकते हैं तो अच्छे से मिल्कुल हमारी गल गई है तो इसमें जादा ढखने की ज़रत नहीं पड़ रही है पाईचांस अगर कम गली हैं तो आप ड़के भी गला सकते हैं तो थोड़ा सा एक देदें ताकि बिल्कुल बार्बेक्यो वाला फ्लेवर आजाए इसमें और आपके पास बार्रीक्यो है तो आप उसमें भी कर सकते हैं तो यह हमारी चाप़े बने के तयार हो गई है बहुत ही मज़े की होती हैं बहुत ही टेस्टी लगती है इसको आप जैसे भी चाहे पसंद आई हो तो लाइक करिए शेयर करिए और सबस्क्राइब करिए हमारे चैनल को फिर मिलेंगे इंशालो एक नई रेसिपी के साथ अल्ला हाफिज अस्सलामु अलेकूम